नमस्कार आप जोई रहा छलोक सता चन सता शब्दो नी साहित यानी नियान नी उर्जा पूरी पार्थू स्थर एटले के पूस्तक अने आ एक थी वधू विशय उर्जा आपी शके ते वो संग्राह मड़े एवू स्थर एटले के पूस्तक आले पण कोई एक बंद मोटा नाना ओडामा शांती जाडवी जिवा पात्या लगाव्या होई अने ग्रंथ पालना देखरेक वच्चे वांचन करवा थी थोड़ू के एक अलग कैक आजे अमें तमने जहनावी रहा छे दर्शक मित्रो जानी शू मोहन काखानी वाडी यंगे अमें बात करवाना हता पुस्तकालाई नी तो आवडी के वी बात करी रहा छे तो आमने मालूमत चे दर्शक मित्रो अमें पुस्तकालाई नी जह बात करी रहा छे कि एक अनोखी पुस्तकालाई छे या अने तेमनी इच्छा अनूसार, तेमनी हाजरी माज आ पुस्तकाले अहीं करायू हतु शरू। आस्थाने वांचन काम थाई तेहेतु थी। आजे आपने चमावी देहें कि अहीं 2 हजार जिटला विविद पुस्तक को राखवा मा आव्या चे। दर्शिक मित्रो युवा नो पुस्तक प्रेमी बने तेवो मोहन काकानो विचार, महद अंशे सफर थयो, ते आ कहरी अने चिकुनी वाडी मा देखाई रहो चे। आने सोथी पन वधू लोको पुस्तक वांचन नो ले रहा चे लाब। आ कुद्रती वातावरण वच्चे ना पुस्तकालाई मा मन शांत वातावरण मा वांचन नो आनंद ले शके छे। आ जग्या विशे जो आपने वाद करिये ने, तमने जो एम विचार आउतो होई क्या स्थर वड़ी कहयू चे अनोखी पुस्तकालाई नू तो आपने जनावी देख क्या स्थर नवसारी नजिक आवेल देवधा गामे चे। अहीं थी दर्शक मित्रो आपने वाद करिये तो आज थी 6-7 वर्ष पहला आ वाडी मा लाइब्रेरी शरू करवा मा भी हती। कुद्रती वातवरन साथे ना आ पुस्तक वाडी ये नजिक ना वीज जिटला गामना विध्यार्थियो वांजन करवा माटे पहुचता होई चे। शु कहश्वा अनोखी लाइब्रेरी अनोखा पुस्तकालाई यंगे जानीने तमारू शु कहवू चे। मेंट करीना आपनो अभी प्रायमने जरूरती जनावचो। बिजियाने खबरों साथे प्रीमरी शुतने बाद।